नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे JEE Main 2021 में जो फिजिक्स का पार्ट है उसको कैसे करना चाहिए, ठीक है। इसमें कौन कौन से टॉपिक्स हैं, किन किन टॉपिक्स से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, अपन पूरा 2013 से लेकर पूरा 2019 तक पूरा एनालिसिस कर लेंगे कि कहाँ से कितने क्वेश्चंस वगैरह आ रहे हैं, जिससे पूरा अपने को आइडिया हो जाएगा कि कौन से टॉपिक्स को अपने को ज़्यादा फोकस करना चाहिए, किन टॉपिक्स से कितने क्वेश्चन वगैरह आ रहे हैं। जिस हिसाब से पैटर्न भी बदला है कि इस बार आपके थर्टी क्वेश्चन आ रहे हैं, थर्टी में से आपको ट्वेंटी फाइव करने हैं ना, पाँच छोड़ने हैं आपको क्वेश्चन। तो वो पूरा कैसे क्या है, कहाँ से फिजिक्स में, मेनली फिजिक्स में देखेंगे कहाँ से कितने वगैरह क्वेश्चन वगैरह आ रहे हैं। तो उसके लिए चलते हैं अपन मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर।
सो, अपन बात कर रहे थे कि फिजिक्स में किस किस टॉपिक पे कितने कितने क्वेश्चन आ रहे थे। जैसे यहाँ पर अपन ने 2019, 18, 17 सबका यहाँ पर एनालिसिस कर लिया है कि फिजिक्स में किस टॉपिक से, जैसे काइनेमेटिक्स से कितने क्वेश्चन आए, वर्क एनर्जी पावर से कितने क्वेश्चन आए। साथ ही साथ अपन ये भी बात कर लेंगे, एक क्वेश्चन भी अपन कर लेंगे जीनर डायोड के ऊपर, ठीक है, क्योंकि बहुत फेमस पार्ट है जेईई मेंस का, मतलब क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। तो इसको मत छोड़ के आना, जीनर डायोड का भी बता दूंगा, अपन क्वेश्चन भी कर लेंगे और एक तुम्हें भी एक क्वेश्चन दे दूंगा, अलग क्वेश्चन तुम एक बार खुद से ट्राई कर लेना, ठीक है। तो चलो अपन आते हैं, सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं कि जो सबसे पहला चैप्टर है यूनिट डायमेंशन एंड वेक्टर, इसमें क्या आता है भैया, कै, कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो ये जो मैंने 2019 लिया है ना, 2019 बहुत सारी शिफ्ट हुई थी ना, जनवरी और अप्रैल अटेम्प्ट हुए थे, ठीक है। अच्छा मैंने 2020 इसलिए नहीं लिया क्योंकि यार वो उधर 25 ही क्वेश्चन थे, ठीक है, और अभी तुम्हारा जो जेईई मेंस होगा उसमें तुम्हें 30 क्वेश्चन मिलेंगे, 30 में से तुम्हें कोई 25 करने होंगे ना, तो आएंगे 30 ही क्वेश्चन ना, तो इसलिए मैंने यहाँ पर 2019 तक का ही एनालिसिस किया है यहाँ पर, ठीक है। 2020 का इसलिए नहीं लिया क्योंकि उसमें 25 क्वेश्चन थे, ठीक है, और अपने को 2021 में तो अपने को 30 क्वेश्चन देखेंगे, उसमें से भले अपने को 25 करने होंगे लेकिन आएंगे तो 30 ही क्वेश्चन ना। चलो आओ यूनिट डायमेंशन वेक्टर का देखें अगर, तो यूनिट डायमेंशन वेक्टर से देख रहे हो कि 2019 जनवरी शिफ्ट, जनवरी का शिफ्ट वन इलेवंथ जनवरी का लिया है मैंने। तो यहाँ पे तुम देख देख पा रहे होगे कि यूनिट डायमेंशन वेक्टर का एक क्वेश्चन तुम्हें देखने को मिला ही है, ठीक है। एरर का क्वेश्चन आ गया है, नहीं तो कभी कभी ऐसा भी क्वेश्चन आ जाता है कि मतलब आ, कुछ तुम्हें आ, कोई भी एक वेरिएबल दे दिया है, ठीक है, और उस वेरिएबल का तुम्हें डायमेंशन निकालना है, ऐसा करके कोई क्वेश्चन वगैरह आता है, ठीक है। तो यूनिट डायमेंशन वेक्टर तो बहुत सिंपल है, उसमें कोई अपने को ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। काइनेमेटिक्स, काइनेमेटिक्स की बात करें तो देखो काइनेमेटिक्स से एक या दो क्वेश्चन हर बार देखने को मिल रहा है, ठीक है। 2019 में, 2018, 17 सब में एक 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 क्वेश्चन या दो दो क्वेश्चन आए ही आए हैं, ठीक है। तो इस टॉपिक को तो छोड़ के मैं जाना काइनेमेटिक्स को। लॉज ऑफ मोशन की बात करें तो लॉज ऑफ मोशन से 2019 में से कोई डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं देखने को मिला, ठीक है, लेकिन एक ही क्वेश्चन लगभग लगभग आता ही है। तो वर्क पावर एनर्जी की बात करें तो उसका तो एक क्वेश्चन फिक्स है, एक क्वेश्चन आना ही आना है। इसके बाद centre of mass impulse momentum, जैसे इस बार मोमेंटम के क्वेश्चन आए थे तो देख लेना, ये ये जो टॉपिक है centre of mass impulse momentum, centre of mass निकालने के लिए बोल सकता है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन अपने को देखने को मिलते हैं मेंस में। इसके बाद रोटेशन की बात करें तो रोटेशन में भी दो क्वेश्चन आते ही है। एक तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया का तुम्हें क्वेश्चन बिल्कुल फिक्स है, बहुत हाई चांसेस है मोमेंट ऑफ इनर्शिया का क्वेश्चन हर बार देखोगे ना तो आया ही मोमेंट ऑफ इनर्शिया का क्वेश्चन। ये हो गया तुम्हारा रोटेशन। इसके बाद फिर ग्रेविटेशन की बात करें तो ग्रेविटेशन में बात करें तो ग्रेविटेशन से भी एक एक क्वेश्चन अपने को देखने को मिल ही रहा है। हाँ 2018 में कोई क्वेश्चन नहीं आया था, बाकी 2019 में भी देखने को मिला, 17 16, मतलब इसमें भी एक एक क्वेश्चन अपने को देखने मिल ही रहा है ग्रेविटेशन में भी। एक मिनट थोड़ा सा रुकना, एक छोटी सी अपडेट देनी है कि जो भी स्टूडेंट I I T J E को टारगेट कर रहे हैं, ठीक है, और अगर बहुत सारी जो भी एग्जाम जैसे MHTCET हो गई, या अगर फॉर एग्जाम्पल अगर अपन बात करें तो T S E M C E T हो गई, ठीक है, इसके बाद अगर अपन बात करें कर्नाटका सी ई टी हो गई, तो इन सारे एग्जाम को जो भी स्टूडेंट टारगेट कर रहे हैं उनके लिए जो अनअकैडमी है, ठीक है, वो बहुत बढ़िया फैकल्टीज़ लेके आ रहा है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें, जैसे अगर तुम I I T JEE को टारगेट कर रहे हो तो यहाँ पर तुम सारी बैचेस से पढ़ सकते हो, स्ट्राइकर बैच कहाँ जहाँ भी तुम्हें कंफर्टेबल लगे सारी बैच से पढ़ सकते हो। तो पढ़ने के लिए तुम्हें बिल्कुल यहाँ पर टॉप फैकल्टी तुम्हें मिल रही है। तो अगर भैया अगर इसका Subscription लेना है तो मैं तुम्हें रिकमेंड करूँगा कि Subscription ना इसका वन मंथ का ही लेना अभी, ठीक है, कि एक बार वन मंथ लेके देख लो कि तुम्हें इससे फ़ायदा हो रहा है कि नहीं। अगर वन मंथ की अपन बात करें तो वन मंथ का जो इसका आई I T JEE का Subscription बात करोगे तो वो तो सेवन थाउजेंड का है। अगर यहाँ पर SHOBHIT2020 अगर कोड यूज़ कर लोगे तो तुम्हें जो है एक्स्ट्रा टेन परसेंट और डिस्काउंट मिल जाएगा, मतलब तुम्हें सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड ही फिर शो होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिखा जाएगा ना awesome you got ten percent off, तो SHOBHIT2020 code use कर लोगे तो ठीक। वैसे ये सेम केस अगर MHTCET को टारगेट कर रहे हो तो वहाँ पर भी जो भी उसका जो Subscription वगैरह वहाँ पर भी तुम्हें टॉप फैकल्टीज़ यहाँ पर देखने को मिल रही है, माइस्ट्रो बैच है यहाँ पर तो सभी के लिए, P C M P C M B सभी स्ट्रीम के स्टूडेंट के लिए, तो वहाँ पर भी तुम इनका Subscription ले सकते हो। वन मंथ का लो, ठीक है। अच्छा वन मंथ का लेने के लिए ना देखो, अगर तुम एंड्रॉइड से अनअकैडमी के ऐप से लोगे ना तो वहाँ तुम्हें सिक्स मंथ का ही शो होगा, ठीक है। तो मैं तुम्हें रिकमेंड करूँगा कि लैपटॉप से लेना, जैसे मैंने इसको लैपटॉप से खोला है तो वहाँ पर तुम्हें वन मंथ का Subscription शो होगा। तो यहाँ पर भी तुम सेम केस कर सकते हो कि अगर तुम्हें MHTCET को टारगेट कर रहे हो तो वहाँ पर भी तुम इनका Subscription ले सकते हो, ठीक है। उसके लिए भी सेम कोड SHOBHIT2020 सभी के लिए वैलिड है, SHOBHIT2020 ना सभी के लिए वैलिड है। वहाँ तुम्हें एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, मतलब थ्री थाउजेंड का थ्री थाउजेंड में से टेन परसेंट लेस हो जाएगा, मतलब टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज़ का तुम्हें इनका वन मंथ का पड़ेगा, ठीक है। वन मंथ का लेके एक बार देख सकते हो कि तुम्हें यहाँ से बेनिफिट हो रहा है कि नहीं, और पक्का यार बहुत बढ़िया फैकल्टीज़ यहाँ तो तुम्हें बेनिफिट होगा ही होगा। इसके बाद फिर अपन ये T S E M C E T में भी कर सकते हो, यहाँ पर भी तुम वन मंथ का ले सकते हो। और लेकिन यह मैंने तुम्हें बता दी कि वन मंथ का तुम्हें ऐप पे शो नहीं होगा, तुम्हें उससे करना पड़ेगा, लैपटॉप से करना पड़ेगा। तो यहाँ पर भी तुम कर्नाटका सी ई टी को भी टारगेट कर रहे हो तो उसका भी यहाँ पर अनअकैडमी का Subscription ले सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने तुम्हें चीज, पूरी चीज़ बता दी, ठीक। और अगर कोई भी डाउट वगैरह लगे ना कि भैया Subscription जो है वो कैसे लेना है, या फिर अगर मुझे इतना पैसा अगर मैं अफोर्ड नहीं कर पाता तो कुछ ई एम आई वगैरह से कुछ हो जाए, जैसे यहाँ पर तुम्हें ई एम आई वगैरह भी मिल सकती है, तो एक बार मुझसे कंसल्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं एक अच्छी गाइडेंस दे दूंगा कि तुम जितना तुम पैसा लगा रहे हो उस चीज़ की तुम्हें बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी मिलनी चाहिए ना, तो एक बार कंसल्ट कर सकते हो। मैं अपना नंबर दे देता हूँ तुम्हें, eight seven seven zero one three three zero nine one, ये मेरा फ़ोन नंबर है। तो तुम इस पर फ़ोन लगा के पूछ भी सकते हो कि भैया ये Subscription ले रहा हूँ तो सही है कि नहीं है, ठीक है। पूरा करके पूरा अच्छे से कंसल्ट करके, क्योंकि यार देखो तुम इतना पैसा लगा रहे हो ना, तो सही सही चीज़ में पैसा लगना चाहिए अपना, तो कंसल्ट कर सकते हो। अपना नंबर दिया, डिस्क्रिप्शन में भी अपना नंबर मैं मेंशन कर दूंगा, तो एक बार कोई भी अगर लगे Subscription लेने से पहले फ़ोन वगैरह लगा सकते हो, ठीक है। तो अब वापस बढ़ते हैं अपनी वीडियो पे।
अगर सिंपल हार्मोनिक मोशन की बात करें तो सिंपल हार्मोनिक मोशन से भी वन क्वेश्चन श्योर है, ठीक है। तो इसको टॉपिक को मत छोड़ना। अच्छा जो मैंने रेड रेड मार्क किया है ना, इनको ध्यान से समझ लेना। इस ये जो टॉपिक मैंने किया ना, यहाँ से मैंने ए लिखा है, बी लिखा है, ठीक है। ये जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ए मतलब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, एस एच एम से तो क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक है। बी मतलब करंट इलेक्ट्रिसिटी, करंट इलेक्ट्रिसिटी question आना ही आना है। ऐसे करके मतलब अगर तुम टॉपिक तैयार कर रहे हो ना तो ए बी सी डी इस ऑर्डर में तो पहले खत्म कर लेना, उसके बाद ही फिर बाकी टॉपिक्स को तैयार करना, क्योंकि ये जो है जैसे अगर एस एच एम की बात करें तो एस एच एम से क्वेश्चन फंसना ही फंसना है। इसके बाद सॉलिड्स एंड फ्लूइड्स की बात करें तो फ्लूइड से भी कभी कभी कभार एक क्वेश्चन आ जाता है, तो एक या दो क्वेश्चन अपने को देखने को मिलती हैं। मेजोरिटी अगर सॉलिड्स एंड फ्लूइड की बात करोगे तो एक क्वेश्चन देखने को मिला है। वेव्स में बात करें तो वेव्स में भी अपने को एक क्वेश्चन बिल्कुल कंसिस्टेंट आया ही आया है, ठीक है। 2019 से 2013 तक एनालिसिस करोगे तो एक क्वेश्चन देखने को मिला। ये हीट एंड थर्मो की बात करें तो हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स से तो श्योर क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन श्योर है। इस बार तो 2019 का जो था उसमें तीन क्वेश्चन अपने को देखने को मिले थे, दो या तीन क्वेश्चन, कभी कभी चार क्वेश्चन भी देखने को मिले हीट एंड थर्मो का। तो हीट एंड थर्मो छोड़ के तो बिल्कुल मत जाना, ठीक है। इसके बाद फिर ऑप्टिक्स की बात करें, देखो ऑप्टिक्स ऑप्टिक्स में दो हैं, एक तो ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स, ठीक है। तो दोनों से कभी कभी एक एक क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। तो इस बार की बात करोगे तो तीन, दो क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन भी आए हैं ऑप्टिक्स से, ठीक है। तो दो क्वेश्चन मान के चलो, दो क्वेश्चन ऑन एन एवरेज आ ही रहे हैं ऑप्टिक्स से, ठीक। इसके बाद करंट इलेक्ट्रिसिटी से बात करें तो करंट इलेक्ट्रिसिटी से देख रहे हो कि तीन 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 दो दो, ऐसा मतलब तीन क्वेश्चन दो क्वेश्चन आ ही रहे हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी से, ठीक है। करने में भी टाइम लगता है, बहुत सारी चीज़ें इसमें के वी एल के सी एल है, ठीक है। तो इससे तो आ रही हैं, आ ही रहे हैं क्वेश्चन करंट इलेक्ट्रिसिटी से। उसके बाद इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की बात करें तो इलेक्ट्रोस्टैटिक से भी तुम्हें तीन दो दो जैसा करंट इलेक्ट्रिसिटी का हाल है ना, वैसे ही इलेक्ट्रोस्टैटिक का भी हाल है कि वहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं अपने को, दो या तीन क्वेश्चन आ ही रहे हैं। इसके बाद मैग्नेटिक्स की बात करें तो मैग्नेटिक्स से भी एक या दो क्वेश्चन अपने को देखने को मिल रहे हैं, पूरा अगर एनालिसिस करोगे तो। इसके बाद फिर अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और अल्टरनेटिंग करंट को देखोगे तो वहाँ पर भी अपने को एक या दो क्वेश्चन। अच्छा ये जो पूरा है ना ये एनालिसिस, ये Telegram Channel पर डाल दूंगा मैं, ठीक है। Telegram Channel ज्वाइन कर, ज्वाइन कर लेना, कुछ नहीं करना, Telegram App डाउनलोड कर लेना और वहाँ पर Shobhit Pal सर्च कर लेना, तो वहाँ पर चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना। तो वहाँ पर मैं जो भी जेईई मेन से रिलेटेड अपडेट्स वगैरह है ना, सारे Telegram Channel पे मैं देते रहता हूँ, ठीक। तो अच्छा, और कैसे करना है डाउनलोड, वो डिस्क्रिप्शन में भी मैंने बता दिया, पूरी स्टेप्स बता दी कैसे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक। तो अपन आगे बढ़ते हैं, आगे अपन बात करें कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, तो इससे तो ई एम आई से एक क्वेश्चन आ ही रहा है, ठीक। इसके बाद अपन मॉडर्न फिजिक्स देखें तो मॉडर्न फिजिक्स में देखो टोटल चार पार्ट्स हैं, ई एम वेव है, कम्युनिकेशन है, सेमीकंडक्टर है, एटम्स एंड न्यूक्लियाई है। तो एक चीज़ यहाँ पर नोटिस करोगे ना कि अगर मॉडर्न फिजिक्स में अगर तुम देखोगे तो ये क्या बोलते हैं अपने ई एम वेव कम्युनिकेशन, और ये अगर तुम देखोगे सेमीकंडक्टर से, तो सेमीकंडक्टर से एक क्वेश्चन ना ये 2018 का क्वेश्चन था, ठीक है, जेनर डायोड से पूछा था, और एक 2019 का क्वेश्चन था, ठीक है, ये भी जेनर डायोड से क्वेश्चन पूछा था, ठीक। तो यार मतलब जेनर डायोड को ना अच्छे से करके जाना, जैसे इस क्वेश्चन को बताता हूँ ये क्वेश्चन कैसे होगा, और ये क्वेश्चन तुम खुद का अटेम्प्ट करना, ठीक है, बहुत सिमिलर क्वेश्चन है ये। तो इस क्वेश्चन को देख लो कैसे होता है ये क्वेश्चन। तो देखो क्या है ना, देखो जेनर डायोड को पहले कॉन्सेप्ट सीख लो। जेनर डायोड क्या होता है ना कि एक तरीके से वो वोल्टेज रेगुलेटर है, ठीक है, लेकिन कब काम करेगा वोल्टेज रेगुलेटर, जैसे इस केस में जो इसकी वीजेड की वैल्यू दी हुई है, जेनर वोल्टेज की वैल्यू दी हुई है वो टेन वोल्ट दिया हुआ है, ठीक है, ये वी जेड है, टू नहीं है, वी जेड है। तो जो वी जेड की वैल्यू दी हुई है वो टेन वोल्ट दिया हुआ है, ठीक है, मतलब इसका जो जीनर वोल्टेज है वो टेन वोल्टेज। अच्छा ये क्या मतलब होता है जीनर वोल्टेज का, मतलब ये होता है कि अगर तुम दस वोल्टेज से ज़्यादा दोगे, मान लो अगर तुम इसमें ग्यारह वोल्टेज इसको दोगे तो ये जो है ना ब्रेकडाउन रीजन में चले जाएगा, ठीक, मतलब ये जो है वोल्टेज रेगुलेटर की तरह काम करेगा। और अगर मान लो 10 वोल्टेज से इसको कम दोगे, फॉर एग्जांपल 9 वोल्ट दोगे या 8 वोल्ट दोगे या 9.9 वोल्ट भी दोगे, तो ये क्या रहेगा, ये अपना इन्फाइनाइट रेजिस्टेंस शो करेगा। तो बस अपने को इस क्वेश्चन में यही पता लगाना है कि ये जो अपना जीनर डायोड है वो कैसा काम कर रहा है, क्या इसके अक्रॉस जो वोल्टेज है वो क्या 10 वोल्ट से ज़्यादा आ रहा है कि 10 वोल्ट से कम आ रहा है। देखो अगर 10 वोल्ट से ज़्यादा आया तो वोल्टेज रेगुलेटर की तरह काम करेगा, ठीक, तो उसमें फिर अपने को करंट निकालना पड़ेगा। लेकिन अगर दस वोल्ट से अगर कम आया तो ऑब्वियसली इन्फाइनाइट रेजिस्टेंस शो करेगा। तो कोई चीज़ अगर इन्फाइनाइट रेजिस्टेंस शो करती है तो उसके अक्रॉस करंट कितना होता है, जीरो होता है। तो वही अपन यहाँ पर कॉन्सेप्ट देखेंगे कि इसके अक्रॉस अपन निकाल लेते हैं कि जो वोल्टेज है वो कितना आ रहा है, ठीक। अगर 10 से कम आया तो करंट कितना होगा, जीरो होगा, और अगर 10 से ज़्यादा आया फिर अपन करंट निकालेंगे, ठीक। तो देख लेते हैं कितना आया इसके अक्रॉस। तो ये पूछा है ना अपने से current through the Zener diode. तो क्या करेंगे अपन, सिंपली देख लेते हैं कि इतने इतने पार्ट को दो मिनट अभी पूरा भूल जाओ, ठीक, क्योंकि अपने को इसके अक्रॉस क्या निकालना है, वोल्टेज निकालना है, ठीक। तो इतना पास इसके अक्रॉस तुम पूरे इतना पूरा पूरा जो पार्ट है दो मिनट के लिए भूल जाओ। तो मुझे बताओ कि यहाँ पर तुम जो वोल्टेज है वो कैसे निकालोगे, आर टू के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वही इसके अक्रॉस वोल्टेज होगा ना, तो ये वोल्टेज कैसे निकालोगे। सिंपल यार, बहुत सिंपल सर्किट है ये, तो कुछ नहीं करना अपने को। अगर क्या करोगे, जो इसका नेट रेजिस्टेंस है, नेट रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा, टू थाउजेंड आ जाएगा ना, पंद्रह सौ प्लस पाँच सौ दो हज़ार आ गया। तो कुछ नहीं करना अपने को, बारह डिवाइडेड बाय दो हज़ार, ठीक है। तो बारह डिवाइडेड बाय दो हज़ार करोगे तो I think six milli ampere आएगा, सही बात है, सिक्स मिली एम्पियर आ जाएगा। तो सिक्स मिली एम्पियर जो है ये करंट इसमें बह रहा है, अगर मैं इतने सर्किट को दो मिनट के लिए भूल जाऊँ तो, ठीक। तो सिक्स मिली एम्पियर करंट इसमें भी जा रहा है, सिक्स मिली एम्पियर इसमें भी जा रहा है। तो अब देखो इसके अक्रॉस वोल्टेज निकालना था तो सिक्स मिली एम्पियर इंटू पंद्रह सौ करो, तो पंद्रह सौ इंटू सिक्स मिली एम्पियर में, ध्यान से हाँ, मिली एम्पियर मतलब ten to the power minus three ampere है। तो अगर इन दोनों का मल्टीप्लाई करोगे तो पंद्रह सौ का नब्बे, नौ हज़ार मिली वोल्ट आ जाएगा, नौ हज़ार मिली वोल्ट। तो नौ हज़ार मिली वोल्ट मतलब नाइन वोल्ट। अब मुझे बताओ नाइन वोल्ट आया, इसका मतलब है कि जो इसके जिसके अक्रॉस आना कितना चाहिए था, अगर इसको ऑन होना है तो ऑन होने के लिए बताया था ना कि दस वोल्ट से ज़्यादा आना चाहिए, लेकिन आया कितना नाइन वोल्ट। तो नाइन वोल्ट आया मतलब कैसा, इन्फाइनाइट रेजिस्टेंस शो करेगा, ठीक। इन्फाइनाइट रेजिस्टेंस मतलब करंट कितना आएगा, जीरो आएगा। तो ऑप्शन सी जो है वो सही है। अब ये जो क्वेश्चन है तुम एक बार ट्राई करके देखना, और जो इसका सही आंसर है वो कमेंट में बताना, ठीक। इसमें क्या निकालना, वही चीज़ है कि current through the Zener diode निकालना। अब इसमें एक हिंट दे देता हूँ कि इसका जस्ट अपोजिट केस होगा इसमें, ठीक है। इसमें क्या था कि नाइन वोल्ट आया था ना, मतलब क्या बोलते हैं अपना ये जो था वो ब्रेकडाउन रीजन में नहीं था ना, ठीक है, मतलब इससे जीनर वोल्टेज से कम आया था ना। अब इसको जो करोगे ना तो इसमें तुम्हारा जीनर वोल्टेज से ज़्यादा आएगा, ठीक है ना। कुछ मतलब देख लेना, वैल्यू देख लेना कि 11 आई थिंक इसके अक्रॉस जो वोल्टेज आता है ना वो शायद 11.25 समथिंग वोल्टेज आता है। देखो 11.25 आ रहा है, इसका मतलब है कि वो किस में चला गया, ब्रेकडाउन ब्रेकडाउन रीजन में चला गया। तो तुम्हें इसमें निकालना कि इसके अक्रॉस कितना करंट होगा, निकालना मुझे बताना, जिसका आंसर है वो कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक। तो ये मैंने पूरा पूरा एनालिसिस करके बता दिया कि कहाँ से कितने कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, और एक क्वेश्चन भी सॉल्व करके बता दिया जीनर डायोड के ऊपर, जीनर डायोड का कॉन्सेप्ट भी सिखा दिया। कुछ नहीं है, देखो क्या है ना, जितना भी इसका जीनर वोल्टेज दिया हो ना, अगर उससे ज़्यादा होता है तो क्या ब्रेकडाउन में चल जाएगा, मतलब वोल्टेज रेगुलेटर की तरह काम करेगा। जैसे इस क्वेश्चन में दिमाग लगाना इस क्वेश्चन में कि वोल्टेज रेगुलेटर की तरह काम कर रहा है इस क्वेश्चन में, तो कैसे सॉल्व करेंगे। जैसे इस केस में तो क्या था कि इन्फिनाइट रेजिस्टेंस शो कर रहा था, क्योंकि वीजेड से कम वैल्यू आई थी ना, नाइन वोल्ट ही आया था ना इसके अक्रॉस वोल्टेज, तो इन्फिनाइट रेजिस्टेंस, इन्फिनाइट रेजिस्टेंस जीरो करंट, ठीक। तो ये मैंने तुम्हें बता दी जेनर डायोड के बारे में, और ये पूरा भी अपने एनालिसिस कर लिया कि किस टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। तो अगर तुम देख लो कि जो बहुत ज़्यादा अगर तुम मुझसे पूछोगे ना, तो देखो एस एच एम ये जो मैंने ए बी सी डी लिखा है उनको तो करो यार, क्योंकि आप बहुत वो बहुत जल्दी हो जाएंगे और तुम्हें बिल्कुल शॉर्ट शॉर्ट मार्क्स देंगे, ठीक। तो ये पार्ट तो करना ही है अपने को। रोटेशन वगैरह, रोटेशन थोड़ा बड़ा है लेकिन क्या है कि क्वेश्चन फंस जाता है रोटेशन से, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर देना, चैनल में पहली बार है तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।